Hello friends, I am Harish Demla from Accurate Fortune Astrology. दोस्तों, आज हम एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक पर डिस्कस करने वाले हैं। हमारे पास बहुत क्वेरीज आती हैं कि थ्री, फोर और फाइव प्लैनेट्स कंजंक्शन को कैसे डिकोड किया जाए, और ये रियली काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड एक्सरसाइज है और किसी भी चार प्लैनेट्स की कंजंक्शन को या पाँच प्लैनेट्स की कंजंक्शन को डीकोड करना इज़ नॉट इजी। लेकिन इसमें हम आपको कुछ आसान फार्मूले बताते हैं जिससे आप इसे बहुत अच्छे से समझ सकते हैं इस कंजंक्शन को। सबसे पहले आपने ये देखना है कि ये कंजंक्शन जो है ये मित्र प्लैनेट्स में है या एनिमी प्लैनेट्स में है। अगर ये मित्र प्लैनेट्स में, यानी कि जैसे आप प्लैनेट्स के दो ग्रुप बना लीजिए, एक प्लैनेट में आप डाल दीजिए सूर्य को, मंगल को, गुरु को और चंद्र को, और दूसरे ग्रुप में आप डाल लीजिए शनिदेव को, शुक्रदेव को, राहुदेव को, केतु को और बुध को। तो पाँच प्लैनेट्स का ग्रुप एक अलग हो गया, फोर प्लैनेट्स का अलग हो गया। तो आप ये देखिए कि ये कंजंक्शंस मित्र प्लैनेट्स की है या एनिमी प्लैनेट्स की है, या दो इसमें मित्र हैं दो एनिमी है, और किस हाउस में ये कंजंक्शन है। अगर मित्र प्लैनेट्स ने कंजंक्शन बनाई हुई है तो ये बहुत ऑस्पिशियस है, आपको अच्छे रिजल्ट्स देगी। और अगर इसमें एक दो एनिमीज हैं तो आपको रिजल्ट्स तो अच्छे मिल सकते हैं, लेकिन कुछ ना कुछ दिक्कतें भी रहेंगी, प्रॉब्लम्स भी रहेंगी, अड़चने भी रहेंगी, डिले भी रहेगी। ये तो एक जनरल एक आउटकम हो गया या जनरल प्रिडिक्शंस हो गई। अब देखिए ये जो कंजंक्शन है ये किस हाउस में है, क्या किसी ऑस्पिशियस हाउस में है या इनऑस्पिशियस में है। अब इन ऑस्पिशियस हाउसेज को चलो हम मान लेते हैं छठा, आठवां और बारहवां। अगर चार प्लैनेट्स की कंजंक्शन छठे घर में है तो ये ध्यान रखिए कि छठे घर वैसे तो मैलिफिक हाउस है, लेकिन छठा घर नौकरी का भी है, छठा घर लीगल एक्टिविटीज का भी है, लॉ का भी है, फाइनेंस का भी है, डेट्स भी यहां से हम देखते हैं, और बीमारियों का भी है। तो आप ये जरूर दिमाग में रखें कि अगर कोई एनर्जी कंसंट्रेट हो रही है छठे में तो वो आपको इन प्रोफेशनल कैरियर में ले जा सकती है।
यानी कि आपको डॉक्टर बना सकती है, आपको फाइनेंस में ले जा सकती है, आपको लॉयर बना सकती है या जज भी बना सकती है। ये मत भूलिए। अब आपको ये देखना है कि यार ये जज बना देगी या नहीं बनाएगी। तो आप देखिए ये कंजंक्शन जो है किस नक्षत्र में हो रही है। अगर सपोज ये कंजंक्शन किसी जुपिटर के नक्षत्र में हो रही है, हम आपको टिप्स दे रहे हैं सिर्फ, देखो एनालाइज तो आपको करना है और सारी चीजें हम कवर भी नहीं कर सकते वीडियोस में, लेकिन हम आपको कुछ टिप्स दे रहे हैं जिससे आपके लिए डी कोड करना आसान हो जाएगा। सपोज कुछ प्लैनेट्स छठे घर में बैठे हुए हैं आपके और जुपिटर के नक्षत्र में बैठे हुए हैं और जुपिटर अच्छा बैठा हुआ है या छठे घर में ही बैठा हुआ है, तो ये आपको कुछ, अ, कुछ फाइनेंशियल मैटर्स में, मैक्रो फाइनेंस में बड़ी सफलता दे सकता है। या चार में से तीन प्लैनेट ही जुपिटर के नक्षत्र में है, तो आप ये समझ लीजिए कि ये कंजंक्शन पॉजिटिव प्ले भी जरूर करेगी। लेकिन इसके साथ साथ आप ये मत भूलिए कि छठा घर दुष्टाना हाउस है, डेट्स का है, डिस्प्यूट्स का है, बीमारी का है, तो ये प्रभाव भी रहेगा। लेकिन as far as career is concerned आपका अच्छा बना देगी, लेकिन कुछ ना कुछ आप पे डेट्स भी रह सकते हैं, क्योंकि जुपिटर को जुपिटर तो फाइनेंस को ही डील करता है, तो डेट्स जरूर देगा आपको, बीमारी भी देगा, लीगल मैटर्स में भी आपको खींच सकता है कहीं ना कहीं। तो दोनों तरह के प्रभाव देगा, मैलेफिक भी और पॉजिटिव भी। अब मान लिया ये कंजंक्शन आठवें घर में बन रही है और मान लिया शनि के नक्षत्र में बन रही है, किसी भी नक्षत्र में, तो शनि आप देखिए आपके चार्ट में मैलेफिक प्लैनेट है या पॉजिटिव प्लैनेट है। अगर एक ही नक्षत्र में तीन या चार प्लैनेट्स बैठते हैं तो उसके अच्छे रिजल्ट्स जरूर मिलते हैं, चाहे वो आठवें घर में ही क्यों ना बन रही हो, चाहे वो छठे घर में ही क्यों ना बन रही हो, उसके अच्छे रिजल्ट्स जरूर मिलेंगे। क्योंकि उसकी वजह यह है कि किसी भी हाउस में, छठे हाउस में, आठवें में या बारहवें में कुछ अच्छी चीजें भी हैं, सारी बुरी चीजें नहीं हैं। और जब हमारी एनर्जी कंसंट्रेट हो जाती है, चार पाँच प्लैनेट्स हमें एक ही नक्षत्र में मिलते हैं या एक ही प्लैनेट को सपोर्ट करते हैं, तो उस प्लैनेट से रिलेटेड हमें पॉजिटिव रिजल्ट्स जरूर मिलते हैं। ये एक फंडामेंटल चीज है। लेकिन आठवें घर का प्रभाव भी जरूर मिलेगा। जितने भी बड़े लोग हुए हैं, बहुत ही बहुत ही पावरफुल लोग हुए हैं, उनके चार्ट्स में इन कंजंक्शन ने ही काम किया है।
एक ही नक्षत्र में चार प्लैनेट्स का बैठना आदमी का यूँ समझ लो ब्रीफ में स्पेशलाइजेशन हो गया। उस पर्टिकुलर नक्षत्र से रिलेटेड या प्लैनेट से रिलेटेड काम में उसका स्पेशलाइजेशन हो गया। केतु के नक्षत्र में अगर चार प्लैनेट्स कहीं बैठ जाते हैं तो आपको मेडिकल प्रोफेशन की तरफ़ ले जा सकते हैं, फार्मा में ले जा सकते हैं, रिसर्च में ले जा सकते हैं। अगर बुध देव के नक्षत्र में प्लैनेट्स चार पाँच बैठ गए तो आपको IT में ले जा सकते हैं, कंप्यूटर साइंस में ले जा सकते हैं, मैथमेटिक्स की तरफ़ ले जा सकते हैं, स्टैटिस्टिक्स की तरफ़ ले जा सकते हैं, लैंग्वेजेस में ले जा सकते हैं और आपको कई लैंग्वेजेस का ज्ञान दे सकते हैं। और अगर तीन चार प्लैनेट्स मिलके सूर्य के नक्षत्र में बैठ जाए तो सरकारी नौकरी में ले जा सकते हैं, पावरफुल पोजीशन में ले जा सकते हैं, लीडरशिप रोल में ले जा सकते हैं। अगर सरकारी नौकरी नहीं होगी तो कुछ वेल रिनाउंड ऑर्गेनाइजेशंस में आप काम करोगे, जो कि फ़ेमस ऑर्गेनाइजेशंस होगी, जो यानी कि पूरा देश या पूरा वर्ल्ड उनको जानेगा। अगर सूर्य के नक्षत्र में चार प्लैनेट्स आपके बैठ गए, चंद्र के नक्षत्र में बैठ जाए तो आपको अगेन मेडिकल में ले जा सकते हैं, एचआर में ले जा सकते हैं, ह्यूमन रिसोर्सेज में ले जा सकते हैं, ह्यूमन केयर में ले जा सकते हैं, एग्रीकल्चर में ले जा सकते हैं, फ़ार्मिंग में ले जा सकते हैं। अब चंद्र से रिलेटेड एक्टिविटीज में, ट्रैवल में, टूरिज्म में ले जा सकते हैं, शिपिंग में ले जा सकते हैं, ट्रांसपोर्टेशन में ले जा सकते हैं। तो कहने का मतलब ये है कि एक ही नक्षत्र में अगर चार प्लैनेट्स आ गए तो आपका स्पेशलाइजेशन पक्का है। As far as career is concern आप ग्रो करोगे, हाइट पे पहुंचोगे, स्पेशलाइजेशन में जाओगे और कुछ बड़ा काम आप ज़िंदगी में ज़रूर करोगे। लेकिन इसमें अगर मैलेफिक इम्पैक्ट में है ये ये खराब घर में बन रही है या जिस नक्षत्र में बन रही है उस नक्षत्र का लॉर्ड किसी खराब घर में आया हुआ है, तो फिर ये आपको उस घर से रिलेटेड रिजल्ट्स भी देंगे, चाहे वो बीमारी है, चाहे वो ऑब्स्टेकल्स हैं, चाहे वो लीगल मैटर्स हैं, चाहे वो लोन्स हैं, चाहे वो डाइवोर्स है, चाहे रीसेटलमेंट है, चाहे दो शादियाँ हैं, कुछ ना कुछ प्रॉब्लम ज़रूर देंगे, चाहे लॉसेस हैं। लेकिन आप आदमी बड़े बनोगे, ये गारंटी है।
अगर बारहवें घर में ऐसी कोई कंजंक्शन बन रही है तो आप ये समझ लीजिए कि आप या तो एक्सपोर्ट इंपोर्ट का काम करो या फॉरेन कंट्री जाओ या आप किसी मल्टीनेशनल कंपनी में काम करो या आप फॉरेन लोगों के साथ जुड़ के काम करो। फॉरेन रिसोर्सेज से जब तक आप मिलोगे नहीं, जुड़ोगे नहीं, तब तक ये प्लेसमेंट आपको ब्लेस नहीं करेगी। और फिर आपको क्या करना है, ये तो एनर्जीज आपको अपने आप ही ले जाएँगी। आपको तो थोड़ा सा इसमें एफर्ट डालना है, 10-20 परसेंट एफर्ट डालना है, बाकी तो एनर्जीज अपना काम कर देती हैं। बारहवें घर का अच्छा प्रभाव तो ये है, अगर आप अपने नेटिव लैंड पे रह के काम कर रहे हो तो फिर ये लॉसेस जनरेट कर सकती हैं। या बारहवें घर का काम होना चाहिए जो हमने काम बताए हैं आपको, अदरवाइज ये ये कहीं ना कहीं disappointments, losses, separation, divorce, litigation इस तरह के रिजल्ट्स देती हैं। तो आपने अब कुल मिला के किसी भी चार प्लैनेट्स की या पाँच प्लैनेट्स की कंजंक्शन को इस तरीके से रीड करना है कि उसमें चार पाँच जगह आपका ध्यान होना चाहिए। एक तो किस हाउस में है, क्या ऑस्पिशियस हाउस में, इनऑस्पिशियस में है, कौन से प्लैनेट्स हैं, एनिमी और फ्रेंडली एनिमी प्लैनेट्स बैठ के कंजंक्शन बना रहे हैं या सारे एक जैसे प्लैनेट्स हैं। सारे एक जैसे प्लैनेट्स बहुत अच्छे रिजल्ट्स देते हैं, एनिमी प्लैनेट्स ऑब्स्टेकल्स के साथ रिजल्ट्स देते हैं, लेकिन रिजल्ट्स मिलते जरूर हैं अगर एक ही नक्षत्र में वो प्लैनेट्स बैठे हों। आप इसको ऐसे समझ लीजिए, चार प्लैनेट्स के कंजंक्शन में मिनिमम तीन प्लैनेट्स एक ही नक्षत्र में होने चाहिए, पाँच प्लैनेट्स की कंजंक्शन में मिनिमम चार प्लैनेट्स एक ही नक्षत्र में होने चाहिए। अब ये प्लैनेट्स क्लोजली भी बैठे हैं और एक ही नक्षत्र में। अब क्लोजली एनिमी प्लैनेट जब क्लोज बैठ जाते हैं तो हमें ऑब्स्टेकल्स देते हैं। सूर्य के साथ शनि बैठ गया, ऑब्स्टेकल देगा। मंगल के साथ बुध बैठ गया, ऑब्स्टेकल्स देगा। मंगल के साथ केतु बैठ गया, दिक्कत देगा, ऑब्स्टेकल्स देगा। वो सब चीजें होने के बावजूद भी आप एक बड़ी जगह जरूर पहुंचेंगे अगर ये किसी एक ही नक्षत्र में प्लैनेट्स की कंजंक्शंस है तो। अब जिस नक्षत्र में ये कंजंक्शन है उस नक्षत्र या नक्षत्र के लॉर्ड की तरफ आप जाओगे काम करने के लिए और वहीं आपको सफलता मिलेगी। It is very simple. मंगल में अगर ये कंजंक्शन है, मंगल के नक्षत्र में चार पाँच प्लैनेट्स बैठ गए तो आप डिफेंस में जाओगे।
आप बिज़नेस में जाओगे तो रियल एस्टेट में जाओगे। शनि भी अच्छा है, कुछ शनि के नक्षत्र में, कुछ मंगल के नक्षत्र में तो बिल्ड बिल्डर एक्टिविटी में जा सकते हो, स्पोर्ट्स में जा सकते हो, रियल एस्टेट में जा सकते हो और फायर रिलेटेड चीज़ों में जा सकते हो। शनि और मंगल आपको फ्यूल रिलेटेड चीज़ों में भी भेज सकता है। पेट्रोलियम है, क्योंकि उसमें अग्नि तत्व भी है और शनि का काम तेल भी है। ऐसे ही प्योरली अगर मंगल की एनर्जी ज़्यादा हो गई आपके चार्ट में तो आपको ये डिफेंस में, पुलिस सर्विसेज में भेज देगा। तो इस तरीके से आपने इनको डिकोड करना है। मेरे ख्याल से अब आपको थोड़ा ये आइडिया हो गया कि ये कंजंक्शन किस तरह के फल देगी और इसको इस तरीके से आप डिकोड करके लगा सकते हैं। Thank you very much for watching this video. We'll see you soon. Thank you very much once again, and please try to subscribe our channel, and we'll see you soon with some another video. Thank you very much.